वीडियो जोन करो सब लोग वीडियो जोन करो सब लोगों के वीडियो और और अदियो जोन करों है है अज हमारा कांसर इंडेक है साइकालव जचाइक साइकोलोजिवाकर पहले साइक्पदर है क्या था एक 20 साल पर ले जबी आपकी जनम भी नहीं हुआ होगा तो साइकर्ट इसके पास जाना में पागल ही हो गया इसको दिमागी बीमारी है तो यह पहले कर सकते हैं इस तरह के से उसको जो देखने का तरीका है नजरिया है वो लोली-स लोली इस इंपूवी और सैकोलोजी अभी कोर्पोरेट में कोर्पोरेट वर्ड में भी मैनेजमेंट भी इंपूड किया है वाई विकॉस दमाइंड आट इस इसे जो भी लर्निंग है इसे हमारी लाइफ में हमें क्या फाइदा होगा इसको देखना है यह है और सिस्टांट पैसने क्या है प्लिज मैन क्या होटा है थाइज पालोजी में वन काता सब्सक्राइब इस इसी को अडियो है और बहुत सारा अलग-अलब लाइंवेज में कुछ सुनाई दे रहा है जिस चेक यूर बैग्राउंड वोइसे ओके मन क्या होता है कौई बताएगा मन किसने देखा है पस्क्राइब दिल के बारे में इस इल इल मन की सुनो ये मन है क्या? एनिवन नू? तिंकिंग मेरा अब तिंकिंग मनने शुक्ता मां करना तिंकिंग अपनवीचार करते हुआ हाँ और मन का कोई है क्या लीमिट है क्या अभी आज हम इधर है अभी मेरी बात सुन रहे हो कुछ दिमाग में आ गया गया अमेरिका में गया कुछ दिमाग में आ गया गया कट्रीना के शाथ में चाय पली बैट के पॉसिबल है कि नहीं? तो यह मन क्या है? और मन को कोई लिमिट लेस है, infinite that is the infinite mind energy और हमारी imagination भी infinite एंवन आफ यू नो about Elon Musk पता है किसको तुना है आपने Elon Musk के बारे में I'm a big fan of since many years उसकी imagination क्या थी कि Mars पे जाके हमारी जैसे हम लोग रहते हैं वैसे मास पे मंगल गरा पे घर बनाए है पहले उसका क्या था कि पेट्रोल या जो पॉलुशन बढ़ रहा है उसके लिए उसे ऐसा सोलुशन चाहिए था पर्मनेंट और पॉर्दो होल यूमनिटी तो उसमें क्या क्या इलेक्टिकल वेहिकल तैयार की उसका बप्तम से ऐसे सारे से आप उसकी उसकी बुक पड़ो बहुत सारी बुक से उस पे और उसमें यह सारा दिया है तो यह क्यों हो गया अधि होते हैं तो वह मन की टाकत मन की सोच इच्छा शक्ति उससे हो यह सब एक्ष्व कर सकते हैं तो नाव यू पीपल आर यंग अभी आपके हाथ में सब कुछ है ऐसा नहीं कि आप सतर साल के हो गए और बाद में फिर रही ये करना रहे गया वो करना रहे गया ऐसा नहीं तो आप अपनी मन की ताकत बढ़ा कि आप कोई भी चीज ये लाइफ में एचीव कर सकते तो ये आपके हाथ में कि आपको क्या चाहिए लाइफ में सिर्फ फिलो एक दो चार बंगले बनाए दो चार गाडिया ली अच्छी सी सुन्दर सी वाइप या हस्बंड है अच्छा सा करियर है फिर मर गए इतना अगर लिमिटेड अगर आपको लाइफ चाहिए तो इट विल भी लाइफ तो ये आपकी कंट्रोल में क्या है हमारा तो आपका मन और आप क्या कर सकते हैं लाइफ में ये कंप्लीटली अंडर यॉर कंट दूसरा को ये डिसाइड नहीं करता तो आपको कितनी लिमिट में आप खुद को समझते हो इस पर डिपेंडेट कि आपकी सब्सक्राइब कर सकते हो और तालिव किसे इस आप लोगों को सबको एक एक स्साइस है ये थोड़ा सा सब्लोग जॉइंग हो रहे थे इसको बोलते हैं चिन मुद्रा क्या बोलते हैं इसको चिन मुद्रा तो सबने पहले हम क्या करेंगी चिन मुद्रा में आके बन करके बैटेंगे और प्राथना करेंगे जो भी हमारे गुरू है जो भी हमारे इश्वर है उनको उनके लिए प्राथना करेंगी वाई विकॉज हम लोग अभी जो स्टार्ट करें साइकोलोजी का उससे आपकी लाइट में अच्छा सा ट्रांस्फॉर्मेशन आ जाए वो एक डिवाइन एनर्जी का ब्लेसिंग मिले गुरु कुर्पा रहे इश्वर का अशिर्वार रहे इसके लिए हमें वो शक्ति से जुड़न हाव ratun को जेए तूसरा हम जब बैटते हैं सेशन में तो बहुत सारा कुछ पहले हुआ होता है सुवे से वह सारे चोड़न सींद्। प क करते हैं तो एकडम प्लैंक माइंड हो जाता है और जो भी अच्छा हम सिखते उसको हम अच्छी तरह से ग्रास कर पाते हैं इसको वी आर एबल टो रिसेज़ एबरेट तो सभी लोग चिन मुद्रा में बैटे आख बन करें और यह हमारे ब्रीडिंग पर कोकस करना है ओके और मन में आपकी जो भी प्रातना है वो बोल नहीं है या फिल मैं गड़ेश जी की बोल तो ओके तब ही लोग बैठें complete focus on your breathing हमारी श्वास अंदर जा रही है close your eyes focus on your breathing हमारी श्वास की गत्पी बिल्कुल धीमे हो रही है हमारी श्वास अंदर जा रही है और बाहर जा रही है अब लोग आसानी से मैसूस कर पाते है हमारी श्वास का रिदम कैसा है हम चालो ब्रीदिंग नहीं कर रहे है पुर्ण जाब रूपता या पुर्ण लक्षा दिऊन आपन श्वासा कड़े बगता हो हमारी श्रद्धा है और इश्वार के प्रति मन ही मन में उनको रणाम करना है और उनकी प्यार्थना दो मिनिट तक हमें पोल दिए ले वी टेम शालन पर फो तही प्यार्ण नट वी इन वे वी इन गर्यारों झाल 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 प्रभी एक सिक्रेट शेयर करते हूं, सबी लोग ध्यान से सुनिये. कोई भी हम एक काम करकी दूसरा काम में स्टार्ट करने से पहले अगर यह ऐसे करते है तो वो हमारा जो बायो रिदम चेंज होता है और उससे जो भी काम दूसरा करें उसमें आसानी से मन लगता है और सक्सेज भी मिल जाती है जो भी निगेटिव पैटर्न पहले का है कोई भी पैटर्न हो उससे हम रिदम चेंज होके नई इसमें आसानी से अलाइन हो जाते हैं ठीक है अभी मैं मेरे अध्यात्मी गुरू है दॉक्टर प्रेम जी निर्मल और मैं महावतार बाबाजी है उनकी शिश्य हूँ और उनको फॉलो करती हूँ उनको मैं अपने मन में प्रणाव को अभी हम यह जो टॉपिक समझने जा रहे इससे आप आपको बहुत क्लारिटी आ जाए हमारी इंडिया में एक तो बच्चे का जन्म होता है तो पहले डॉक्टर क्या करते पता है बच्चा जैसे मां के पेसे बाहर आते ने उसको पिटते हैं मालते हैं तब फीय और होता है अप ऐसा नहीं आ होज़से कुश यह बिचारे को लेकर अषय से नहीं होता है उसको वह कि इससे क्या होता है तो कि वो शॉट होता है तो जो बच्चा जब रहार आता है इमिजेटली कि ऐसे पीटे तो कैसे लगेगा आपको शॉकिंग और नॉट इन डाट स्टेट ऑफ माइंड तो ऐसे ही सारे बच्चों को जनम के बाद में लोग मारते हैं यह सिस्टीम हमारी इंडिया में वह गलत है लेकिन इसे उनके सबकॉंशन माइंड में फियर पैक्टर चला जाता है और हम लोग जैसे जैसे हम लोग बड़े होते हैं तो हमें फिर यह फियर का अंदाज होता है हमारे मन में नहीं तो तर कभी नहीं रहता है फिर आगे जाके यह फियर को टैकल करना कॉंपिड़न्स कम होना यह सारी समझा है आती रहे इसको कैसे टैकल करने का है इसको कैसे सम समझना है और इसको light में affect नहीं होने देना है, यह हमें हभी सीख. तो फिर्स thing है, light में important क्या है कि हमें दिशा समझनी चाहिए, कि हमें क्या करना है, हमेरे goals क्या है, तो exercise है आप सब के लिए, सब के पास paper pen ya notebook है, you carry all of you. तो आप सभी लोग 5 मिन्स मोट को Yes Any question सभी लोग 10 मिनिट मैं देती हूं आपको और सब लोगों ने एक exercise करना है कि अभी आज की date है 7 July 2021 तो 5 साल के बाद में मतलब 22, 23, 24, 25, 26 2026 में आप अपने आपको कैसे देखते हो What are your goals? How you want to be after 5 यह आपको एक 5 लाइन में लिखना है सब्सक्राइब अपने अपने नोट बूप ठीक है 5 साल के बाद में आपकी लाइफ कैसी होने चाहिए आपकी अच्विमेंट या आप कैसे होने चाहिए यह आपको सोच के लिखना है How you want to become, how you want to be after 5 years from now Your goals पैसल के बाद में यह गोल मुझे अच्विव करना है झाहिए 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 के किया किस्विवाइब झाहिए झाहिए झाल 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 इतनी बड़ी आ कि उनको अगर वो भागेंगे नहीं तो आत्मी जलके मर जाएंगे तो ऐसे सिचुएशन में क्या कर सकते हैं? अंदा है उसको रास्ता नहीं दिखाई देता है और जो लेम है जो हैंडी कैप है वो चल नहीं पाते हैं वो दोड नहीं सकता है तो ऐसे में उनक अडियो ओन नहीं है तो अंदा चाथ खांदियावर बस्तों अधिशन दाको शक्तो है तो अंदा में पूरू शक्तो है यह पर जो उनके आनि इसे ही किया त्यानी आसस केल कि आप जो अंदा आ मांसा नी त्याला आंदियावर घितल आणी यानि रास्ता दाखोला निमते ज so they were saved because of this action so up there you wanna they apply ishacha everyone is comfortable with Marathi or should I speak in Hindi anyone wanting Hindi please let me know because Marathi comfortable as the Marathi it is in Sanskrit anyone want this session in Hindi or English okay आपने मराथित कंटेनेव करूं तर अपना जिवा याज है सिग्निफिकंट आहे कि आपना माइंड आणी ब्रेन जे अपने मन आई मिन भावना आणी अपनी बुद्धी या या दोनी या दोन व्यक्तिन सर्ख्या आहे जा भावना आसता त्याना पुड़े कायते दिसत नस् आहे एमोश्णली ब्हावने नी विचार करूं इंपल्सिव कि मां चुकी चे निरने की हुआ शकता त्याला भावनें से यह उड़का ही विचार नलत आट्यों आतो भ्याक्तिकलल आतो ब््रेन नी भ्यदी तीक्कि प्राक्टिकल आतो प्राक्टिकलल के वांजे लॉजिक का असा है कि there has to be a balance in emotions and thoughts तो हमारा जो हमारी जो भावनाय है और हमारे विचार है उनमें एक सूस उतरता या एक संतुलन होना चाहिए अगर ये संतुलन नहीं होता है तो क्या होगा जहां पे भावन भावना से सोचने की या भावना से निरणे लेने की जुरुत नहीं है चाहिए वासे भावनाह से निरणे लिये जाते है और वो परेशानी जीवन में और परेशानयाक करती है उतरह करता assessments और जहां पर हमें भावन आया कि हमारी सोच यहादा ही प्रैक्टिकल हो गई तो वह नीरने भी गलत हो सकते हैं अब हमेशा हमाय हमें यह अवेर्स या हमें वह जागरुपता मन में चाहिए हमें समझना चाहिए की कहां पर इमोशनल होना है और कहां पर हमें rational या practical तरीके से सोचना है तो यह संतुलन बहुत जरूरी होता है अगर यह संतुलन नहीं होता है कोई person अगर बहुत ज्यादा भावुफ है और कोई person है वह बहुत ज्यादा practical लिए बहुत ही मट्रियालिस्टिक सोच रखने वाला है तो उनके लाइक में वह बैलंस नहीं रहता है और उनके बागी डायमेंशन में इश्यू जाते हैं तो सबसे प्यार करेगा सब लोग उससे प्यार करेगे लेकिन जो वेल क्रियेशन है या एक कंफरेबल लाइफ चाहि प्रेबल नहीं जो या फिर बहुत ही मट्रियालिस्टिक है परसन ट्रैक्टिकल है तो क्या करेगा पैसे के पीछे भागेगा बहुत सारी इसके पास वहीं करियर भी अच्छा होगा लेकिन लौट एक पर या कंपैशन है इसको बोलते है इमोशनल पाटे उसमें वह इसमें अगर संतुलन है तो ही सकसे सासानी से मिलती है तो इस समरुद्धी का मार्गी साइकलोजी से हम आगे शीए कोई क्वेशन है आपको अभी जो एक्स्पेंड किया उसके बारे में इन्यों है परी ओके नाव इंपोर्टन पैक्टर और यह वन ओप्स्टाइकल और इन अगरे लास चीवन में हमेशा भावना और वैचार इक दोनों में संतुलन होना चाहिए जहां पर विचार करके निर्णे लेना है समझो घर में कोई चोरी करने आ गया चोर हां अभी वह सपोस्ट बहुत गरीब है और हम बहुत ही इमोशनल है वह ज्यादा सात्विक है तो ऐसा इंसान क्या करेगा हां अरे भाई कितना गरीब है मुझे तो तुझ पर दयार मैं अ यह ज़रूरी नहीं इसको तो यहां पर इमोशन की है यहां पे टैक्तिकल होने की ज़रूरत है ठीक है और अगर सपोस्ट अगर बच्चा है सपोस्ट उसको कुछ आइसक्रिम चाहिए वो बोल गाई चॉकलेंट चाहिए दो मिनित का काम है कुछ जाहिए या उसकी मदर है और वो कुछ काम करें और बच्चा चोटा सा कुछ बोलने के लिए आ गया तो फिर मां किया अरे तू अभी बात मत कर अभी मुझे तंग मत कर तू यहां से दूर बाग जा मुझे काम है तो यह क्या हो गया ऐसी मदरेश is more practical अपनी बच्चे की भावना के बारे में नहीं सोच की है तो यह दोनों situation है इसमें क्या करना चाहिए कि किसी और का मन बिना दुखा या उसके भावनाओं की कदर करके वो situation को कैसे handle करना है यही psychology और तो गेट यूरसेलफ हर्ट अस्वेल नौट वहर्ट अधर परसन पर स्क्राटेजिकली यू एचिव वाटेव यू वाटेव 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 एचिव और कि इसको बोलते हैं मैं विन-विन-विन-विन अपका यह भला है यह पॉइंट तो आप देखो और आप भी देखो अभी यह रूटीन में आपको चिक करना होगा कि आप जो भी चॉइसेस करते हैं जो भी डिसीजन लेते हैं वो कितने एमोशनल है और कितने आप वैचारिक निरने होते हैं यह आपको खुद को एनलेसिस करता हो कि वाइं दूइंड इस अमाई दूइंग इस दूइ अधिक करणिशन है जैसे बचपन नहीं बताया जाता है कि लड़की ओंपन सब काम आना चाहिए लड़कियों ने ऐसा नहीं करना चाहिए लड़कियों की शादी परियर कुछ भी अमेरी पास काउंसिलिग के रिए ड़की करियर अच्छा रोता है उसका लेकिन पैरेंट्स कि लड़का कितना भी कर सकता है उसको खाना बनाना आने की जुरुवत नहीं है यह बहुत ऐसा कंडिशनिंग होता है इसके क्या हो रहा है कि बच्चों को किसी भी शेहर में अकेले रहेना पड़ता है करो ममी को बोलो यह कुछ कुछ काम नहीं कर पाते हैं और यह क्रिएट मैंस इन देर लाइफ तो सबसे इंपोर्टन यह है कि अभी का जो तेरा चल रहा है इसमें आपकी जनरेशन जो यह विटनेस कर यह कोरोना है और यह डिजिटल रिवलिशन हो रहा है इसमें कोई भी जॉब जैसे पहले था ना स्टिट बैंक में लड़का लग गया और जलो ही रहे गया और रिटाइर होके पेंजन लगे घर में तो यह जो पहले था याए कंपनी में प्राइवेट जॉब जॉब किया उसे 20 साल तक 30 साल तक वही जॉप किया और फिलिटार हो तो ये सारा भी चेंज हो रहा है तो इसके लिए आपको खुद की जो कंडिशनिंग पहले से की है बच्पन से कि चाहे लड़के हो तो उन्हें काम नहीं करना चाहिए यह फिल लड़की यह जादा काम लड़क्यों को फैंना समें कुछ नहीं देखना चीनों यह सारा पांडिशन होता था और और टारा जो क्पायांन्स का है वो लड़कों को नॉलेज के जूद दरूरत नहीं करते हैं और फिर वह टाम पे उनको सीखना पड़ता है वह टाइम जैसे को आप प्यास लग गई को आप होता हां तो यह एकड़मिक करियर में सब नहीं होता इंडिया में तो इन्वेस्मेंट कैसे करेवेल क्येशन तो यह आपको सबको यह सब अभी से सीखना होता जो भी सोर्से से यह समझ में आ गया कंडिशन का अभी एका दर्शी का अपको आस घर में रखते हैं सब कंबल सरी किया जाता है वह बाद में जाता है जर्मनी में उससे साबू दाना नहीं मिलता है बटाटा नहीं मिलता है क्या करेगा लड़का ठीक है तो वह कंडिशनींग जो है ना वह एस्पन सिचुएशन यूनीड टू अभी घर में हैं इंडिया में है माबाव का पैरेंट्स का मन रखो जो भी बोलते हैं करो लेकिन कहीं और शाते हैं तो वह सिचुएशन की इसताब से आपको खुटको बदलना आना चाहिए वहां पर फियर नहीं होना चाहिए अरे विश्व भगवान पिर क्या करेंगे मैं अगर उप्वास नहीं करूंगा तो भगवान को यह ऐसा नहीं करते हैं यह सब हमारे जो उप्वास वगरा है हमारे हेल्थ के लिए डाइट में अच्छा होता है इसलिए हमारी रिलीचन में इसको इंप्लोड किया है इनी कर लोड़ा है यह समझ में आ रहा है होती है रिलेटेट टू दूस और डॉंस इसको आप क्या प्रैक्टिकल यह कहीं और हम जाते हैं तो यह प्रैक्टिकली पॉसिबल है क्या याप सोचो अभी जैसे सुबेश नान करना है तो अगर कैनडा में जाओगे आप तो माइनस टेम माइनस डिग्री टेम्परिशर हो इस पॉसिबल की वहाँ पे जाके रोज दुबए साथ बज़े स्कांग करें तो यह कंडिशनिंग से आपको बाहर निकलना है एस पर सिचुएशन यू नीट टू बी वेरी फ्लेक्जिबल ठीक है अभी और एक पैक्टर होता है पीर का पीर जबी बच्चे पैदा होते तो उनको पहले माते बिचारे को वेलकम हसी खुशी कोई बड़े अक्चे से मनाते लेकिन जब इक बिचारे का जन होता है तो उसको पीटा जाता है फिर वो रोता है पीजने के पाद यह बहुत साड़ है तो सिंगापुर में ऐसे पानी में ही डिलिवरी होती है तो वो जो गर इसे वो जो बच्चा जन लेता है उसको फियर का पहले वो एसास होता है क्योंकि सरवाइबल इंस्टिंक्ट सबसे ज्यादा होता है ने इंसान का जिन्दा रहना इसलिए फिर वहीं से स्टार्ट होता है फिर बच्चा जब ही चोटा होता है तो उसको क्या बोलते अरे यह म पानी में स्वीमिंग नहीं करते हैं कि अरे यह देखो यह कुछ नहीं करता है यह सब बहुत अर्कों हो गया ऐसा कैसे हो गया पता नहीं पूट नहीं रहता है कि बच्पन में आप लोगों नहीं इसे वह पीर का पीलिंग लिया है और वह सबकॉंशन में जाके पैट गया तो यह फियर इनमोल का आपको किसी को भी कोई अगर ऐसी समझ गया है तो इसका सोलूशन आगे जाके होगा कि हाव टू टैकल दू फियर या हाव टू टैकल लोग ओंपिडेंस की यह ना कर रिल्वो ना कर य इनको पैसे निकाले कि हम आगे जाके देखते हैं और यह वांट यू तो राइट वाटार दोस प्यूर फैक्टर्स डैटर बॉदर लिंग वाल कि तीन ऐसी चीजें है कि जो करने के लिए आपको डर लगता है या आपको डर बिंदा से इसे नहीं कर सकते हैं एक मेरे पास सब्सक्राइब कोई भी घर में बात नहीं करता है उनके सामने वह बोलते थे जुबान चला रहा है तेरी मुझसे बात करें की इंबत कैसे हो गई तो ना इस तरीक्के से लैंग्वेश उसने बच्पन से सीखी है और एपन उनो उसका कर्यर बिल्फुल ड्राइट हो गया ब उसमें जॉब अच्छी मिल गई बट वो सबकॉंशनस मैंड में फिर था कि रिली किसे से बात नहीं कर सकता है वो इस पैसिंग डाट लगता है मेरे सीनियर से बात करने के लिए डर लगता है मैं ऐसे फब्लिक फॉरं मेटिंग में बात नहीं कर पाता है उसकी वाइप उसक के सामने कोई अपनी मन की बात बताने के लिए भी वो डरता है कैन यू इमेजिन वाट इस रिजन बिन डिस कंडिशनी पैरेंट्स भी उसे वह फिडमी नहीं दी कि वह खुलके बात तरके उसे रोका गया उसे बहुत स्ट्रिक तलिके से ओवर डिसिप्लीन इससे उसे अप विल क्रियेट सोलुशन पॉड़ीज अंडर सुड़ आपके घर में कोई किसी के घर में अगर बच्चे है उनके साथ में बीवेवियर किसी का अगर आपको नजर आता है तो उनको बताए कि इससे ऐसा ऐसा आगे हो सकता है इससे का भी कम्यूनिकेशन के लिए आप रमोट करो या उसे इंस्पायर करो कोई बात करता है तो उसे रूपो में यह पॉइंट समझ में आ गया इसमें कुछ कंफुजन नहीं है न समझने में आप आप ऐसा अपना जो है क्या बुलते उसको अपनी ताकत अपे बच्चों पे मत दिखाना वर्बली नहीं फिजिकली नहीं बॉडी लेंगवेज से नहीं आखों से नहीं बच्चे डर जाते हैं लोट्र प्रियर प्रेटर इंदे माइंड सफ चिल्टर अभी नेक्स से होता है वह है है वह है विजिए हैबिट पैटर्स तो अभी बहुत सारा विग अधरल है हरी के लाइफ का विकॉज इसके ही वह सक्सेस है या एक्ट्विमेंट से वह हैं पर हो जाते हैं तो हैबिट पैटर्स तैसे डेवलोप होते हैं वह भी बच्पन से कुछ आदते लग जाती है जिसको रोका नहीं जाता है या जिसको चेंज नहीं कर सकते हैं पर एक्जांपल रात को चाके टीवी देखना है या मोबाइल पर टाइम पास करना है इसके क्या होगा हेल्थ एफेक्ट होगी बहुत अरे ऐसे आदते होती है स्मोकिंग वगरा तो ठीक है वह तो वह तो बहुत ही बुदा है लेकिन एन नम्मर ऑफ हैबिट्स जिसको आपको कम करना है यू वांट तो डिव दोस हैपिट्स वठोड आपसे नहीं हो गारे कोई भी पैटर नहीं बेड़ सकता है उसको पहर एलानी की पहर एलानी की आदत होती है बहुत पनी लोगों की आदते होती है यस कुंदन इसको कैसे वह भी हम देखते हैं क्योंकि वह आपका आपकी लाइफ मतलब आपका टाइम है तो जितना आप टाइम इन्वेस्ट करोगे acz take money is not the wealth time is the way the more you invest your time in the right thing it will create a good life for you so always time is important तो यह मोबाइल को अगर मोबाइल की आदत है या वाट्सप की आदत है डिजिटल ज्यादा सोशल मेडिया की आदत is इसको कैसे टैकल करना है वो हम आगे देखते हैं पट आल अफ यू नेट टू राइट री हैबिट्स इसको आपको छोड़ना है इसका सोलीशन में देखें हमारा यह सेशन है ना लेक्टर से जाद है इंटराक्टिव हमारा एक्षिन प्लैनल था है और सारे आपको एक्ट्व इसको अध्यात्मा दर्म में क्या फरक है इनिवन रिपलाइ इसे दिफरेंस इन नो अगी प्रिट्विए और दर्म रिलिजिशन को कि आज कल दर्म को यह सब स्पियोडियू लिटी मान रहें क्या बंगे आजकर जो भी कोई आता है इस प्रिछिश्वें पेस आते करने सब्सक्राइब कर दो आध्यात्म ही वो होता है जो आत्मा से जुड़ा होता है सोल से कनेक्ट होता है जिसका समब्ळ होता है वो ends Sport every one or every human पदहुल यूनिवस इसमें वसुद भई वा कुतुमबकम ये उसमें कंटेफ होता है मतलब सारे मेरे ही लोग है और मैं ही सारे लोगों का हूँ और जो एक शिश्वरिय शक्ति है जो भी एक वो एनर्जी है वो सब में है जो भी बनाया हुआ है ये पुद्वी पे वो शक्ति से बनाओ बनाओं यह ऐसा श्幹 स्ट्रिश्वलिटी में मानते हैं गळी मांता है कि हिंडू हूं कि क्रिशन हे हिंडू में हम्रामीन बरामीन हो ये कोई और है उसमें भी ब्रामे को तो दर्म क्या होता है एक कम्युटी है जब भी जनम होता है तो कोस्टिंग जब बहुता है नहीं हो नहीं ही तो कोई लेबल नहीं है यसके पता चलता है कि मेरे विल्ट यह कि बार में पता चलता है कि बड़र में वह उसमें अपंपार्ट होते हैं तो मेरा यह मैं यह कंमोटिवेट को वो community से related activities करना अनिवार्य होता है विकॉज वो community की नीर होती है इसले से मराथी है वो कणपती वगरा करते हैं स्विश्टन है वो सब वो सिसमस का सेलिप्रेशन करते हैं तो यह as for the community they are all living the life और community जो वही उनका धर्म होता है और spirituality में spirituality doesn't believe कि वो धर्म यह का सिसी में विश्वास नहीं करते हैं they see God in everyone जो भी है सब में इश्वर है और सभी इश्वर का आउंश है यह मानते हैं तो यह clear हो गया what is the difference in spirituality and religion any question spirituality में most important क्या होता है कि इंसान होता है human is he is the human और spirituality में जीव मानते हैं जाहे वो animal हो या कोई हो उसको एक जीव मानते हैं ठीक है spirituality का रोल जीवन में यही होता है कि you need to be first a good human being when you become a good religious person then you become good son or daughter you know as they have the rules आगे define समझ में आ गया सबको yes ma'am yes अच्छा दो important point first कि हमारे जो भगवत गीता है वो पता है कहां पे इसलिव रुष्ण ने बताई थी अर्जुन को इनिवन नो कौन सी सब्सक्राइब कुरुख शेत्रा जैट मी मंदिल में बैठके अर्जुन जी को बुलाया आसन दिया और कृष्ण जी ऐसे वो चावरं पे बैठे और बताया ऐसे हुआ था अ रड़ पे युद्ध चालो तो जब युद्ध का माहूल था और अभी युद्ध स्टार्टी होने वाला था उससे पहले इसलिव रुष्ण नी ने अर्जुन को बगवर गीता बताई थी सुनाई थी और क्यों बताई थी क्यों सुनाई थी what was the reason and purpose behind that अपोजिट जो पार्टी का अपोजिक पार्टी उसके family मतलब family में से रिलेटिव थे उसके अपिर भी रिलेटिव थे थे आपको आती के अपोजिट जी न को बोला था आप रिलेटिव थे इसमें नहीं होगी आपको धर्म का मतलब अब धर्माता वीचार कराई ताए वह अपने अपल्या वीचार कराई थे दिर्फिटी कि नहीं थे तो दर्म में ऐसे में तरके हिंदू और तो वो मुस्लिम तैसा नहीं था ना इट वास धर्मिस वो गुड़ अगेंस एविल अच्छाई की जीत बुराईते हो ना अनिवारियर है तो बुराई की ताकत बढ़ जाती पर फिल विश्व में असंदुलंद पहलेगा तो अच्छाई की जीत बुराईते हो इसलिए अच्छा अच्छा थे लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए उनका मनोबल तो तयाव देकिन एंटे टाइम ओप विपोर दस वार्वी इसकार्ट वही ताइम पे उनको लगा स्क्राइज आरे ये तो मेरे गुडू रहे यह मेरे दादा जी है यह मेरे चाचा जी है अपनी लोगों को मैं कैसे मार है तो बढ़ बड़ा यह कैसे पाप ग कर मतरहो जो को इसले ऊपना जो डनुश होने रड़िया और रहताश हो करने वाला मैं इनको नहीं माल सकता हूं यह मेरे अपने लोग है मैं इसे प्रेम करता हूं स्रिफ रुष्ण नहीं उसे पहले न उसे उसकी पुरी बात कुने किना कम्यूनिकेशन में एक चीज इंपॉर्टन यह है कि कोई भी आपको कुछ बताता है तो यू नेट तू लीसन पर तो कम्प्लिट तूनो उसके बाद में फिर विचार करो रिपोर यू रियाक्ट तो मन में आया वह तो यह कम्यूनिकेशन का बगवत भीता में बताया गया और फिर भगवान स्रीरुष्ण ने अर्जुन को अठरा अध्याय में अठरा श्लोप में लाइफ कैसी होनी चाहिए डीसीजन कैसे लेने चाहिए कम्यूनिकेशन कैसा होना चीए यह यूनों हर ए एक आस्पेक्ट में पूरे लाइफ स्किल की किताब है और आपको शायद पता नहीं लेकिन वेस्टन यूनिवसिटीज में मैं इसको इंक्लूड किया है और अभी हमारी भारत में परंबरा क्या है तब लोग रिटार होने के बाद में फिर गीता पड़ते हैं गीता सिक्ष की सेवेंटी के बाद एक्षुली बगवर्दीता का ग्यान कभी होना चाहिए इस्पाइट ओफ वाटेवर रिजिजन वाटेवर कास्ट वाटेवर यू आरिन बट परवर्दीता इस लाइफ स्किल की किताब है हमारे हम जब ही मोबाइल लेते हैं मोबाइल के साथ में कि यह इंस्टुमें के बारे में सारा उसमें बता होता है इस्टूप्शन्स मैनुल बगवर्दीता इस जीवन का एक मैनुल है जो भी बगवर्दीता ओसी तहएगा विल्कू उसकी लाइफ सब्सक्राषिज में बहतर हो इस में सारे लाइफ च dereff यहे लाइफ की मैनेवर लेकिन लोकमान्य तिलख है उन्होंने गीता रहस्य लिखा है और गीता रहस्य बिल्कुल कर्म के बारे में मतलब डेली रूटिन लाइफ में हम लेने पड़ते हैं उसके बारे में उन्होंने लिखा लेकिन लेकिन लोकमान्य तिलख लिखा जेल में लेकिन लिख सकते हैं और तावर कर है वो तो पुरा अंदर मांते हैं स्विमिंग करके आ गए तो यही तो चीज है जो आप में आनी चाहिए और यह मुंडेग जो रूटीन एक्टिविटीज में हमारा टाइम वेस्ट होता है न इंस्टेड ऑफ डाइट आप इतना फोकस जरूरी एक्टिविटीज पर करो उतना वो फाइदा होगा लोग फोकस क्या है जहां पर फोकस है वहां पर एनरजी क्रियेट होती है कर पूरच की रोचनी देखो लेजर से हम एक ही जगाँ पेपर हैं और बायक आपका कोकस होना जहीं, जो भी आपको चीज करनी है चुमेंट करना है बाकी जहमेले आपको कि फोकस करो दो नौट गेट डिस्ट्रैक्टेड एंड कंप्लिट परसेंट फोकस हैस तो भी और वाट वांट तो एक्षिव इन यूर लाइफ तो लिखे आपने हमें आगे अच्छें प्लान भी करना है तो यहां तक कोई डाउट है आपको सबको कि इनिक वेली और समझ में आ रहा है कि बहुत हेवी हो रहा है में मेकिंग इस लाइट अग्याइट तो आप लोग अभी आपके लिए हैं आपको हैबिट्स लिखने हैं जो भी आपको फियर है वो लिखना है और ऐसी कोई बिलिफ सिस्टिम है कि जो जरूरी नहीं लेकिन आपने वो पकड़ के रखा है या फिर आपके अंदर माइंड के अंदर है कोई भी बिलिफ सिस्टिम आता उसके बारे में भी आप लिखना रहे हैं और आप में वो अवेर ने सुना चाहिए कि आप अभी जबी घर पे रहत आपके हो तो कोई आपसे बात करता है आपके आप पहले से रियाक्ट करते हो कोई तुस पता रहा है तो यह बहुत ज़रूरी है कि आपने होना है अच्छा अब एक और एक मुझे क्वेश्चन है कि वाट इस गॉड़ इश्वर क्या है मन का और इश्वर का बहुत प्लोग से लिए अन्म्यूट कैन एनिवन रिप्लाएं पता है से चलेगा अपकी बॉड है कि नहीं हो तो नो हमारे अंदर है ऐसा बोलते हैं हाउ तुने अंदर है है अब पंचे तप्वास पंचे तप्वा नहीं तो एक भाग है अधर मॉटर उप महिते का सबके बड़ा प्रूफ क्या है पता है जबी हम चलते फिलते रहें खाना खाते हैं हां डाइजेस होता है पानी पिटे डाइजीस होता है सारी शरील की क्लियाए चलती ले अश्री हमें पता नहीं हो ता लेकिन हमारे बाल बढ़ते रेते हैं नाक है वो गिनके उतने ही श्वास सबको दिया है इतने लाइफ है इतने साथ श्वास है इसमें जो भी करना अप गर은 इस चोई को अगर यह स्वासका किसी का भी खतम हो जाता कि इसकी आप toxic जैसे इंसान वह मर जाता है उसको घाना नहीं खिल शकता है इसको आशा बिटिलेट हो जाते हैं पानी बर जाते हैं वह खरा बोलने लगते हैं तो इसी कौन सी चक्ति है जो यह हमारे अंदर सालिक लियाय कर तो इस सिस्टेम कौन चला रहा है हम बिटिलेटें बड़े होते हैं बोलना आ जाता है कि यह सब कौन करता है तो चेतना शक्ति बोलते हैं यहीं लाइफ पॉर्स मेंस गौड है तो यह इश्वर से कैसे जूड़ना है जितना अपने आपके अपने मन को आप इतना शांत रफो इतना सहज रफो और जो जरूरी नहीं लाइफ में वो ज्रमिले में जादा आपको हिंवाथ तो यह आपको हैसास होगा और अपने विचारों पे ध्यान देना कि मैं क्या करहा हूं वास पे ध्यान देना बाइटी सफिशन इनिश्यली अपाद में यह बढ़ा सकते हैं अच्छा कैसे लगा आपको सेशन बहुत है वी तो नहीं हुआ ना समझने में नो नो फाइदा हो रहा है कुछ सिखने का के नहीं वो इंपोर्टेंट है नहीं तो नहीं तो घर जाके सब घर पर ही हो सब लोग नहीं तो सो जाओंगे तो साइकलोजी लेक्टर बहुत बॉल अच्छी लगती है उसको भी मैं अच्छा लगता हूं लेकिन पता नहीं उसे बात करते हैं मैंडम मुझे यह अच्छी लगती है उसको भी मैं अच्छा लगता हूं लेकिन पता नहीं उसे बात करते हैं अभी लड़की से बात नहीं करेगा आगे जाके मिटिंग्स में बात नहीं करेगा ऐसे भी फेर फैक्टर है कंडिशनीं तो यह आप लिखो सब इसका सोलूशन कैसे करते हैं निकालते हैं वो आगे के सेशन में देए ओके तो नेक्स टॉपिक विल बी मौर इंट्रैक्टिव जिसमें हमें सारा यह तोलूशन पर फोकस करना है एक्शन प्लैप ठीक है एक एक परश्चन कोई भी लैंग्विश में कोई भी चांस्लेशन पड़ो चलेगा और पढ़ने का कैसे है कुछ-कुछ लोग या कुछ-कुछ अर्थ हैसे कि इसमें आपको लाइफ स्किल मिल जाएगे आपना मजे लॉट्ट चाजवा पन्चे परेक्शन करता है तुम्हीं बोल लादा की दोन बाएदोन समय आपने कट्डाग कुछ विए पानी डखतो आपना मजे आपना मजे आपना मजे काई-काई भाग आशेर में राज्यस्तान के वा मजे जमीन पानी नाइच है तिते को फीट है जमीनी मदे तर मा तैवले कसा आपना मजे एजुन करनर की जमीन सागले शोफ इस्थी कर वेग्राइस इसके में राज्यस्तान मगरें मदे तिकडे पाणी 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 ओता है से ता खर्ट्या में अलैला करी थिकलवा पानी में बगाए इकड़ी कॉलिटी ओफ सोईल से इस के पास संगे थे नच्वा बगाई थी वास बगाई था रंग बगाई था थे बगाई था आणि पाच्वी गोश्ट मंजे तिकड़ी खड़ा खड़ू त्याचा पानी बराई था था पान टाकाई था अणि थे पान ज़र फ्लोफवास किल्ळ थे ना थिटे अनर्जी सश्नी प्राकिकल धी अगड़े रशी सब्सक्टी अगड़कु वालु घंती वालु भाटका थिक पड़ना थिट चांगली जमीन ना थिजर कंड ग्रेविटेस्नल सोलगणी था थिजर्वीं स्वूथ स्जोवीत दी पड़ली ना था समज तुम्हाला ही करना अउघडा है पाने चो शो पई घटा करेंचा पानी बराई चो पुल्ण खट्ट्टिया में चांगला एक पुट कमी चाला पेस डोण पुट करेंचा पाने बराया चाने काद पाम के खोलता है तो अदि मत्री कर सकाई ते पानी सखेलेश होते हैं ते तो लूँ पर्टा हूं अफो इनी अदर क्वेश्चन मां आपकाई द्धार्मिक कुस्कत को गर्वाटर चाश्च द्धार्मिक बगवद दिता गरुड़ कुर्वन गरिया चुट गरुड़ कुणिशन अब करका तुम्ही त्या रिलिजियस जैस्तन आपलो ते पन कंडिशनिंग अचे कि तुम्हें अंगोल करा मगवाचा तुम्हें अंगोल करा अगवाचा देव हा सबीकड़े आए अगे आड़ी ते रिच्वोल सस्ता जलावड वरिच्वोल्स मंतों पिकाही कुल धर्मा चा तुम्हें अग्हां आठ लाट गनपती शुपजा करें अपलेला त्या परम परे प्रमानी पाल साइच अग्णेवाचि ने लाट प्रणसों तुम्हाईश्य सांग लेक्त वाचा पोट न हो तो जो नाया पीशना कि मूंजे से ले कर्णिसे ना कि वहारे समध्भ वह संद वार्थ के है अठीव थी जुद पुद्धा पूमय वर किके जुद्ध वुद्धा आगित लगा अर्जुना यहां हो इते उग्डव भूमिया है इते गीता नस्के संगवेट संगेजी तुछ अपकल काड़ा रसोच अपन ठीके देवडाच जाओ यहां मी मुर्ट वक्तुला गीता संतो इत नेवर हैपन नहीं तो तंगले तंगले कुछले ही कामला जागा ब ढम किताल भूम कुछ भ्वहा शाओ और चमारे विञती शोट्थ मैं पुर्ड़न दरर्ट तक व्हआपना करता है हो गहीं करते गहां में अब we juice है जीने की और इंद पर शाहए है हमारा जो होड है हमारी शक्ती है अन प्रोड़क्टिव हो जाती है तो हमारी जो है एनर्जी हो प्रोड़क्टिव या क्रिएटिव चीजों में डालो आप यह मेले में मतल़ वहीं भी बैटो पड़ो अच्छा लगता है आपको पड़ो और डोंट फिल नेवर फिल गिल्टी इवर फिल गिल्टी पॉर एनीधिंग के दाजबोत पन वार्चा दाजबोत पन चाने ऑक्सपर्ट चे युनिवर्सिटी मदे मैनेजमेंट ताग रंटमने निपूर तेचा मदे इसको सुंदर तेचा दी मुर्खा ची लग्शन वार्चा दाजबोत तुम्ही एंज्वार कर ताजबोत हिंदी में भी है मुर्खों के लख्षन करके उसमें भाग आता है वह पड़ो अब बाकि सब कुछ करो लेकिन वह पहले पड़ो अपने आपको समय में आता है हम कितने मुर्ख हैं कर दो किता रहस्यादर के कानी लोगमानी प्रेटा निले ले जी बबबद गीटे शारी ना प्रश्यादर सम्मझें तो फ्रवकर निए तो बाद में मिलते स्वेश्चन कोई है और प्रता आज हमने क्या दिखा फॉर्स जो नो वेर्य वेर्य गर्डिश्टिंग लाइव एसे नहीं आपको यह पता होना चाहिए कि आप क्या करें हो आपकी चॉइस्पिस क्या है आपके डिसिजन क्या है और जो भी आज करें हो उसका आपके लाइफ में करियर में एल्स पे क्या परिडाम होने वाला है यह वेर्मेस आपको होने चाहिए था किस वाई वी आर क्रिएटिंग पूल सेथिंग फिर हमने देखा कि पियर कैसे होता है यह यह देखा पंडिशनिंग क्या होता है और एक टॉपिक कवर करके पंडिशनिंग का नेक्स इसमें अभी लेट हो कंडिशनिंग अबाउट मनी बहुत एंडिया में हमारे काई पैसा पैसा करतो है कित्की पैशा था बुकेल आए यह डायलोग सुने है ना आपने पैसा पैसा करना ठीक नहीं हो रही सुना है कि नहीं कभी आपको आपको अनलाइज करना है कि आप घर में आपको अनलाइज करना है कि आप आप इन में कौनसे तौवीश गंटे है तो उसमें आप सुनसे activities में उसमें productive कि कितनी है अपके लिए क्या फाइदे का है वह आपको देखना है आप है खिचलो दिन आप सब्सक्राइज कुदे दो इन देश आफील